और 24 में है मोदी जी, 24 में हम और हमारे देश की जनता पूरी आपकी सरकार बदल देगी। वन नेशन वन एजुकेशन की बात कीजिए मोदी जी, है हिम्मत? हिम्मत नहीं, हवा निकल जाएगी इनकी। I love my India. India से आपको तकलीफ है पत्रकार महोदय? इंडिया से आपको तकलीफ है? किसको तकलीफ है? मोदी जी को अगर तकलीफ है इंडिया से तो मेक इन इंडिया क्यों, मेड इन इंडिया क्यों, डिजिटल इंडिया क्यों, खेलेगा इंडिया क्यों, पढ़ेगा इंडिया क्यों, बढ़ेगा इंडिया क्यों? बताओ। तेरे थैला उठाएंगे और चले जाएंगे। है मोदी जी, आप थैला तो उठाओगे लेकिन थैले का जांच होगा महाराज, ऐसे नहीं जाने देंगे। इंडिया गेट को बदलोगे, हाँ वहां पे लिखोगे भारत गेट। देखिए वन नेशन वन एजुकेशन पे मोदी जी की अगर हिम्मत है तो वन नेशन वन एजुकेशन पे बात करें। अगर मोदी जी में हिम्मत है तो वन नेशन वन हेल्थ पे बात करें। जो अडानी को स्वास्थ्य मिले वही गरीब को मिले, जो अडानी का बच्चा जहां पे शिक्षा पाए वहीं पे गरीब का शिक्षा पाए। ये मोदी जी नहीं चाहते हैं। मोदी जी चाहते हैं कि गरीब का लड़का भारतीय जनता पार्टी और rss का झंडा उठाए। अपनी गाड़ी में हम भारतीय जनता पार्टी के प्रचार के लिए तेल भरवाएं और मोदी जी वाह के नारे लगाएं, ये हमसे होने वाला नहीं है। वन नेशन वन एजुकेशन की बात कीजिए मोदी जी, है हिम्मत? हिम्मत नहीं, हवा निकल जाएगी इनकी।
हिम्मत तो है, देश का नाम ही बदल दिया।
अरे नाम जिसने खुद ही सब कुछ बदल दिया हो, जिसने अपना चरित्र बदल दिया हो भैया, वो तो नाम बदल ही लेगा। इनका कोई अस्तित्व बचा है? अब तो ये बदलने पे ही उतरेंगे, ये तो बदलने पे ही उतरेंगे, शुरू से ही बदल रहे हैं। पहले अपना नाम बदला, फिर अपने गांव का नाम बदला, मोहल्ले का नाम बदला, कस्बे का नाम बदला, ये सब बदलेंगे। और 24 में है मोदी जी, 24 में हम और हमारे देश की जनता पूरी आपकी सरकार बदल देगी।
अरे तो भारत ठीक नहीं है, इंडिया ठीक है कि भारत ही बताइए।
I love my India. India से आपको तकलीफ है पत्रकार महोदय? इंडिया से आपको तकलीफ है? किसको तकलीफ है? मोदी जी को अगर तकलीफ है इंडिया से तो मेक इन इंडिया क्यों, मेड इन इंडिया क्यों, डिजिटल इंडिया क्यों, खेलेगा इंडिया क्यों, पढ़ेगा इंडिया क्यों, बढ़ेगा इंडिया क्यों? बताओ। तब आपको दिक्कत नहीं थी। अरे तब तो इंडिया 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 नाच रहे थे ना, तबला वबला बजा रहे थे, इंडिया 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 कर रहे थे। अब आज इनको इंडिया से दिक्कत होने लगी, क्योंकि इंडिया जो संगठन है ना, भारतीय जनता पार्टी की जितनी भी कचड़ा वचड़ा था ना, सबको उछाल के वही स्विट्जरलैंड भेज रहा है, क्योंकि वहीं पे कुछ पैसा बचा हुआ है। कह रहे थैला उठाएंगे और चले जाएंगे। ए मोदी जी, आप थैला तो उठाओगे लेकिन थैले का जांच होगा महाराज, ऐसे नहीं जाने देंगे। उन नीरव मोदी, ललित मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या भाग गया होगा, लेकिन अब अनुराग जिंदा है, जेल से बाहर निकला है, नहीं भागने देगा। जांच करवाएगा, सुप्रीम कोर्ट जाएगा, हाई कोर्ट जाएगा।
बीजेपी वाले कह रहे कांग्रेसी सारे अंग्रेज वाले हैं, सब अंग्रेजों के समर्थक हैं, इसलिए इंडिया का विरोध कर रहे हैं।
अरे साहब,
भारत में क्या दिक्कत है, वो भी आपका ही देश।
एक चीज बताओ कि इंडिया और भारत एक जब हुए तब मोदी जी कहे मारा जाते हैं?
काहे दिक्कत है? और इंडिया हम मानते हैं कि अगर गुलामी का प्रतीक है ना, तो प्रधानमंत्री जी ये बताएं कि अभी भारत लिखा है ना उन्होंने अपने गोल में, उसमें क्या नहीं जी ट्वेंटी में, तो हाँ भारत इंग्लिश में क्यों लिखा? अरे हिंदी कीजिएगा ना साहब। इंडिया गेट को बदलोगे? हाँ वहाँ पे लिखोगे भारत गेट? इनका जितना बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय state bank of India, Punjab national, मतलब जितना भी इंडिया है सब इनका इंडिया वो ठीक है, लेकिन इनको इंडिया गठबंधन से दिक्कत है साहब, इनको इंडिया से दिक्कत नहीं है।
डर गए क्या इंडिया से?
अरे मोदी जी की हवा निकल गई। इंडिया नाम सुनते ही ना दो सौ रुपये सिलेंडर में घटा ना, अगर शुरू में हो जाता ना तो हमारा सब डीजल पेट्रोल, वो है ना कि चाय लगी फटने तो सिलेंडर लगा घटने, अभी और चाय फटने दो, डीजल पेट्रोल भी घटेगा।
डर रहे हैं सब इंडिया गठबंधन वाले, सोच रहे हैं कि अब दांव उल्टा पड़ गया, पहले सोचे थे इंडिया नाम रख देंगे तो जीत जाएंगे, अब मोदी जी ठहरे उनसे दस कदम आगे भारत कर दिए।
अगर नाम बदलने से कुछ हो तो हम कुत्ता पाल के उसका नाम विकास रख लें,
ये तो महाराज बड़ी बात कह दिए हो।
अपना नाम अडानी रख लें, इनका नाम अंबानी रख लें, और खुद इनका नाम मोदी जी रख लें, इनका नाम योगी जी रख लें, हो गया, हम लोग देश भी चला लेंगे।
अरे भैया या या।
इंडिया गठबंधन किसी से डरा नहीं है, डरे मोदी जी हैं। अभी आप भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से बात करेंगे तो इंडिया नहीं, इंडिया इंडिया, इंडिया से इंडिया, इंडिया इंडिया। अरे जो देश का नहीं सगा है, जो देश का नाम प्यार से नहीं ले रहा है, मतलब Rahul Gandhi जी से इतना नफरत कि आप देश का नाम ना लें इसलिए आप इंडिया से भारत कर दिए। हो औकात तो जितने भी दस्तावेज तैयार होते हैं कानून के, आप हिंदी में करा दीजिए। आप हिंदी में कराने के बाद वही सेम दस्तावेज आप साउथ में भी पढ़वा दीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। जितने भी भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, सबके बच्चे सेंट जॉन्स या सेंट से संबंधित स्कूल में पढ़ रहे होंगे, तब इनको समस्या नहीं होती है। लेकिन अगर बात इंडिया गठबंधन की आती है तो इन्हों इन्हें लगता है कि congress इंडिया की दलाल है, congress अंग्रेजों की दलाल है। congress किसी की दलाल नहीं है। congress की वो औकात रही है कि जॉर्ज पंचम के सामने उसी के घर में गांधी जी गाली दे के आए थे। गाली देने का मतलब अपनी भाषा में उसको समझा के आए थे। ये औकात congress की थी।
लेकिन आप लोग फिर भारत से घबरा क्यों गए? आप लोग बोल दीजिए ठीक है मोदी जी आप कर तो गलत रहे हैं लेकिन हम समर्थन कर रहे हैं।
घबरा कौन रहा है? हम समर्थन कर रहे हैं भारत का। अब भारत के लिए प्राण लगा देंगे। हमारा नेता Rahul Gandhi अपने जान को न्यौछावर कर देगा जहां भारत की बात आएगी। लेकिन हम कह रहे हैं ना, अगर नाम बदलने से कुछ हो तो हम कुत्ता पाल के उसका नाम विकास रख लें। बात दिक्कत भारत से नहीं है, देश की जनता को भारत और इंडिया के नाम पे लड़ाया जा रहा है, जनता को गुमराह किया जा रहा है, दिक्कत इससे है।
बीजेपी वाले कह रहे हैं मोदी जी ने ऐसा दांव चला इंडिया गठबंधन के धागे खोल।
बिना परिणाम आए कैसे आप कह सकते हैं कि दांव चला? परिणाम 24 का चुनाव बताएगा। और इंडिया घोसी, घोसी विधानसभा का चुनाव हुआ ना, परिणाम इसे कहते हैं। प्रत्यक्ष को किसी परिणाम की आवश्यकता नहीं होती है। जिसको लगता हो कि इंडिया कमजोर हो, घोसी विधानसभा उठा के देख ले।
घबरा गए क्या मोदी?
घबरा नहीं गए, बौखला गए हैं।
सदमे में आ गए हैं, हिल गए हैं अंदर से। जानते हैं डर में रात में सपने में क्या बोलते होंगे? हाँ, ये Rahul Gandhi नहीं आ रहा है, ए Rahul Gandhi नहीं आ रहा है, ए congress, ए इंडिया, ये सब शब्द वो सपने में बोल रहे होंगे।
Rahul Gandhi को भाव नहीं देते मोदी जी, बोलते राजनीति के समझ है नहीं है, कुछ आता जाता है नहीं, Rahul Gandhi से नहीं डरते।
एक चीज आपको बताएं, हमारे यहाँ कहावत कही है कि बांसे के कोठी में बांसा ही होता है। ये बात अलग है कि रच के टेढ़ हो ही जाए। वो Rahul Gandhi है जो अभिमन्यु अपनी माँ के गोद में चक्रव्यूह तोड़ने की रचना सीख लिया हो, उसी माँ की कोख में प्रधानमंत्री का लड़का Rahul Gandhi का देश का शासन चलाना नहीं सीखा होगा। Rahul Gandhi से इतनी नफरत क्यों बताइए? अभिमन्यु वीर और Rahul Gandhi प्रधानमंत्री का लड़का होकर देश चलाना सीख रहा है तो उससे जलन, इसको दोगला ही कहते हैं।
मोदी जी कह रहे हैं सनातन का अपमान कर रहे हैं इंडिया गठबंधन वाले।
कहाँ सनातन का अपमान हो गया? कौन किया? किसी व्यक्ति ने अगर अपनी व्यक्तिगत विचारधारा रखी है तो उसको इंडिया से नहीं जोड़ दिया जाएगा।
जीतेंगे कैसे आप लोग? बड़ा दमखम दिखाते हैं सोशल मीडिया पे, तो बहुत भौकाल मचाए हुए हैं आप लोग। वोट तो जमीन से मिलेगा ना, जनता देगी। मोदी जी कह रहे हैं हर घर राशन, हर आदमी के सर पे छत रख दी, छप्पर में रहते थे, सबको शौचालय दे दिया है, क्या चाहिए भाई और जनता को? जनता एकदम गदगद है, खुश है, फिर आएगा मोदी।
जानते हैं, जहां सोच वहीं शौचालय है। इस बार इनका राशन पानी सब, हुक्का पानी जितना है, पाँच किलो चना, चावल, गेहूं, दाल सब इसमें किनारे हो जाएगा। देश की जनता भी ये समझ चुकी है कि नफरत की राजनीति से देश को ऊपर उठाना है, भाईचारे को बढ़ाना है। जो ये नौ साल दस साल देश की जनता को बरगलाया गया है ना, जनता ये समझ चुकी है। अब देश एक हो चुका है।
क्या बरगलाया गया? मोदी जी कहते पचहत्तर साल तो लूट लिए आप लोग, नौ साल में एकदम इतना काम कर दिया, कोई कर ही नहीं पाया।
हम दिल से सीना ठोक के कहते हैं कि congress ने पचहत्तर साल में लूटा है। congress ने बावन या तिरपन साल इस देश में राज किया है, इसरो दिया है, एमएनआईटी दिया है, आईआईटी दिया है, एम्स दिया है, मेडिकल कॉलेज दिए हैं, प्राथमिक स्तर पर शिक्षा के लिए गांव में प्राथमिक विद्यालय खोली गई है, congress किसानों के लिए नहर दी गई है। ये देश में congress ने लूटा है। अगर इसे लूटना कहते हैं ना, तो ये लूटने की राजनीति होनी चाहिए।